तो आज हम देखेंगे क्लास 12 की फिजिक्स की चैप्टर 4 का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो की है बायोट सेवेंट लॉग उचले देखते हैं बायोट सेवाट लॉग कैसे बनते हैं के पहले हम एक ले रहंगे इन्ट फायर इंफिनाइट वायर और वहीं से इसे की इन्फिनाइट वायर से एक डिस्टेंस करएंगे ं पॉइंट उखली गजिए हम उसको नाम लिए पी और फिर उस वायर को हम सद्जांग कर देंगे神es यहां पर एक सर्कुलर पात बनेगा और इस एंगल सर्कुलर पात को अब उपर वाला एंगल क्या होता है थीटा और डिस्टेंस को क्या बोलते है दी एल यह पूरा डिस्टेंस उसको डी है और यह क्या है उसका यह रेडियस ठीक है उसके बाद हम सॉल्व करेंगे डी डी बी बी मतलब मैगनितीव डी बी इस प्रपोशनल तू आई आई मीन्स करेंड नेक्स्ट होगा db is proportional to dl db is proportional to sin theta ठीक है उसका next होगा db is proportional to 1 by r का square ठीक क्या तक समझा जाया उसके बाद यह सभी formula को db db तक समझा जाया उसके सभी formula को एक side बना के लिखना है उसका formula क्या बनेगा db is proportional to idl sin theta upon r का square यहां पर denominator में करके यहां पर भी इसको denominator पर लिये हैं उसके next bio 7 log का unit क्या होता है tesla unit क्या होता है tesla tesla वो कैसे बनाते हैं ऐसा यह ठीक इसके बाद आगे करेंगे यह हो जाता है r cap is equal to r और यह r ठीक r cap क्या होता है mu not upon 4 pi is equal to 10 के दी पावर minus 7 ही क्या होता है tesla का power ठीक उसके next अब इस पावर को इस साइट लाएंगे तो अब यह होगा mu not is equal to 4 pi into 10 to the power minus 7 10 to the power minus 7 tesla का power है next dv into r square upon id l sine theta mu not upon 4 pi is equal to 10 to the power minus 7 i am upon a a ampere है अब देखेंगे हम बायोट 7 लोग का vector form कैसे होता है dv is equal to mu not upon 4 pi id l sine theta upon r का square next है dv is equal to mu not upon 4 pi id l sine theta upon r square r gap dv is equal to mu not upon 4 pi id l sine theta upon r का square dv is equal to mu not upon 4 pi id l sine theta upon r का cube r cap dv is equal to mu not upon n top dv is equal to mu not upon ryu dot l dv is equal to mu not upon r acta